मुश्कार दोस्तों अच्छा दोस्तों बात बताओ कि आपने जैसे मचलियां देखी होंगी फिश पॉंड में होटेल्स में घर में रहती हैं तो मचलियां को साइस देखते हों काफी छोटी-छोटी मचलियां होती हैं वो मचलियां कभी भी फिश पॉंड से बड़ी नहीं हो dai खाती छाहिए वह कोई भी प्रजाती हो मश्ली की कैसा भी ठाइब की मश्ली हो लेकिने फिशपॉन्ठ से कभी भी बडी नहीं होती है को उतनी छोटी ही नहीं रहेगी खाइब कर एक स्द्जी तख का जाएगा एक्स है या भेल मचली है और भी कोई मचली है वो समुद्र में देखो बढ़ी हो जाती है और वही मचली को अगर आप फिश पॉंड में अट्रक दोगे तो वह ज्यादा बढ़ी नहीं हो पाती है इसके पीछे बहुत बढ़ा एक मानसिक कारण क्या है कि उस मचली को पता है कि मेरा ज शरीर में कभी ग्रोथ होती है लेकिन जो समुद्र के मचली होती है उसको पता है उसके मतापार संभावना है वो कितना बढ़ा बन सकती है कितने भी बड़ी हो सकती है इसलिए वो अपने आप ही बड़ी हो जाती है तो इसलिए हमको अपने शरीर को अपने मन को ऐसा रखना है कि हम कोई लिमिट ना हो हमारे आगे बढ़ने की हमारे उपर जाने की कोई लिमिट ना हो